Dear I S student, commerce stream वाले, मुझे बहुत लेट इंफॉर्मेशन मिला, हालांकि सारे इंफॉर्मेशन समय नहीं पर मिल सकते हैं, लेकिन मैं आपको जो लास्ट मिनट टिप्स ट्रिक्स बता रहा हूं और ये जो जानकारियां मुझे प्राप्त हुई हैं, बताए जाते हैं कि काफी ऑथेंटिक है, तो आप क्या करेंगे और लास्ट में इंपॉर्टेंट चैप्टर्स बताऊंगा जिसको अभी आपको रिवीजन कर लेते हैं। तो आपको लास्ट जो टेन ईयर्स है इसको बना लेना है, जो बताया गया है कि करीब फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन इसी से रहेंगे, केवल वर्ड का चेंज होगा या फिर नंबर का चेंज होगा, लेकिन ये क्वेश्चन आपको बना लेने हैं या जो देख लेने हैं करीब 2013-14 से लेकर 2020 तक के देख लेने हैं। क्या आपको नहीं करने हैं अभी के समय में, तो 2022 के क्वेश्चन या उस एग्जामिनेशन में आए रिटर्न सेमेस्टर टू वाले के चैप्टरों को एक्सक्लूड कर देना है या उस पार्ट ऑफ द चैप्टर को आपको एक्सक्लूड करना होगा क्योंकि वे पूछे नहीं जाएंगे और ये जरूरी है। स्पेसिमेन सैंपल पेपर न सिर्फ 2023 के बना लीजिए बल्कि 2020 के बनाइए, 2019 के बनाइए। 2021 में बोर्ड एग्जामिनेशन नहीं हुआ था उसको छोड़ दीजिए क्योंकि इस समय जो जानकारियां मिल रही हैं उसके हिसाब से आपके तीन चैप्टर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मार्केटिंग, मैनेजमेंट और फाइनेंसिंग। इसके इंपॉर्टेंट पार्ट्स भी मैं बता दूंगा, अभी मेरे पास पूरे डिटेल्स हाथ लगे हैं, सोचा कि मैं आपके साथ शेयर कर लूं। तो सबसे पहले है कि किस तरह से क्वेश्चन का आंसर बनाएंगे, डिफरेंसेज जिसमें जिसको एक्सप्लेन करने होंगे, बेसिक बताने होंगे और टाइप्स बताने होंगे। तो ये आप अच्छी तरह से करेंगे, इसमें कहीं भी गलती नहीं करेंगे, डिफरेंसेस से क्वेश्चन रहेंगे ही रहेंगे। कॉमननेस, दो किसी भी आर्टिकल्स या सिचुएशन से या फिर आपके जो भी टर्म दिए रहेंगे और उसमें कॉमननेस होगा। फिर टेबल, आपके बुक्स और के चैप्टर जो मार्केटिंग, मैनेजमेंट और फाइनेंसिंग में जितने भी टेबल्स हैं उसको देख लीजिए। यहाँ पर कॉमननेस और टेबल से बताए जाते हैं कि टेन से फिफ्टीन मार्क्स के क्वेश्चन आ रहे हैं। और एक्टिविटी बेस्ड या क्वेश्चन मार्क टाइप जो क्वेश्चन है ना, क्वेश्चंस, उसको आप देख लीजिए, या आपके चैप्टर में जहां पर एक रेज किए गए हैं, थॉट पॉइंट है, उसको कहा जाता है कि ये हायर ऑर्डर लेवल थिंकिंग पर आधारित क्वेश्चंस होंगे, तो इनको स्टूडेंट को देख लेने। फिर आपको जो भी प्रोसेस, प्रोसीजर और स्टेप बेस्ड क्वेश्चन को इसलिए भी बनाने हैं विथ डिटेल, आपको उसके आंसर को भी सेटिस्फाइड करना है, क्योंकि इस बार स्टेप मार्किंग की व्यवस्था की गई है। और मुझे जो जानकारी इस समय लास्ट मिनट मिल रहा है कि आपके जो स्टेप मार्किंग है इसके लिए जो भी फाइव मार्कर है, फोर मार्कर है, थ्री मार्कर है, टू मार्कर क्वेश्चंस है, उनमें आंसर को आपको पूरी डिटेल्स में बताने।
अब आपकी एक क्वेश्चन होंगे कि एमसीक्यूज को किस तरह से अटेम्प्ट करें, क्योंकि एमसीक्यूज केवल साधारण सीबीएसई या आईसीएसई बोर्ड वाले नहीं है। यहाँ पर एमसीक्यूज में आपके 4 ऑप्शंस होंगे या एमसीक्यूज में ट्रू फॉल्स है, एमसीक्यू में फिल इन द ब्लैंक्स है जहाँ पर रीजन देने हैं, एमसीक्यूज जो 4 ऑप्शन वाले वहां पर रीजनेबल भी है, उसमें प्रिंसिपल बेस्ड है, थ्योरी दिए हुए हैं, उसके लिए आप लॉजिक और रीजनिंग का सहारा लेंगे। मोटे तौर पर ये आपके पूरे अंडरस्टैंडिंग और एडमिनिस्ट्रेशन को कहें, करेंगे, बत-, बताएंगे कि आपने किस तरह से तैयारी की है। 5 मार्कर क्वेश्चन के लिए एटलीस्ट 75 टू 100 वर्ड में लिखने होंगे आपके आंसर, और आंसर को पूरी तरह से पॉइंट वाइज। 4 मार्कर में आपको 60 टू 75 वर्ड्स, 3 मार्कर में एटलीस्ट 50 टू 60 वर्ड्स, 70 वर्ड्स भी आप जा सकते हैं, और 2 मार्कर में 30 से 40 वर्ड्स आपको लिखने हैं। और ये सारे आंसर मैक्सिमम पॉइंट वाइज होने चाहिए, जिसको अंडरलाइन किए जाने की जरूरत है, और जो पॉइंट को आप हाईलाइट करना चाहते हैं, एग्जामिनरों को बताना चाहते हैं, उनको रियलाइज करवाना चाहते हैं कि आप इन पॉइंट्स पर हैं, तो आप उनको ही हाईलाइट करेंगे। अब लास्ट में मैं बता देता हूं कि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट्स या प्रेडिक्शंस क्या हैं। तो फिनांसिंग में लोन, फंड और कैपिटल आप देख लेंगे। बैंकिंग आपको समझ में आते हैं, आप इसको गो थ्रू कर जाइए। मैनेजमेंट में प्रिंसिपल्स और फंक्शंस, जितने भी फंक्शंस हैं सबको देख जाइए, और आप जब एग्जामिनेशन देके आएंगे तो हमें बताएंगे कि यहाँ से क्वेश्चन आया कि नहीं आया। मार्केटिंग में product mix and price mix के अलावे जो कंज्यूमर प्रोडक्ट्स है, ये टॉपिक है, इनको आप देख लेंगे। कोई भी यहाँ पर क्वेश्चन तो नहीं बता सकता, लेकिन जो ट्रेंड रहे और जिस तरह से सामने बातें आई हैं मैंने आपके साथ शेयर किया है। तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। ISC class 12th के स्टूडेंट के लिए ऑल द बेस्ट।